नमस्कार, NishaMadhulika डॉट कॉम में आपका स्वागत है। आज हम Gur Papdi बनाएंगे। ये हमारी ट्रेडिशनल रेसिपी है और सर्दी के मौसम की खास मिठाई है। इसे आप बनाकर बच्चों को दीजिए, आप भी खाइए, बहुत अच्छी लगेगी। तो आइए Gur Papdi बनाना शुरू करते हैं। Gur Papdi बनाने के लिए सबसे पहले हम आटा भूनकर तैयार करेंगे। तो पैन को हम गरम करेंगे, पैन में घी डालेंगे। हमने आधा कप घी लिया है, थोड़ा सा घी हम बचा लेंगे। घी को थोड़ा सा गर्म होने देते हैं और घी मेल्ट हो गया है। घी में आटा डालेंगे, एक कप आटा है। आटे को लगातार चलाते हुए अच्छा गोल्डन ब्राउन होने तक भूनेंगे। गैस मीडियम और धीमी रखेंगे। आटा गोल्डन ब्राउन हो गया है, आटे से अच्छी खुशबू आ रही है और आटे से घी भी अलग होने लगा है। हमारा आटा भूनकर तैयार है। गैस बंद कर देते हैं। आटे को हम थोड़ी देर तक चलाते रहेंगे क्योंकि कढ़ाई नीचे से गर्म होती है। अगर नहीं चलाएंगे तो हमारा आटा नीचे से जल जाएगा। आटे में हमें गुड़ मिलाना है, लेकिन एकदम गरम-गरम में गुड़ नहीं मिलाएंगे, हल्का सा ठंडा होने देंगे। एक चौथाई छोटी चम्मच हमने इलायची पाउडर लिया है, ये हम डाल देंगे, या चार पांच छोटी इलायची इनको छील कर कूट कर डाल सकते हैं तुरंत। और ये हमने साबुत एक जायफल लिया है, इसे हम क्रश करके थोड़ा सा डालेंगे, या फिर एक पिंच जायफल पाउडर डाल दें। मिक्स कर देते हैं। और ये प्लेट जिसमें हम Gur Papdi जमाएंगे इसको हम चिकना कर लेते हैं। तो घी लेकर प्लेट पर चारों तरफ लगा देंगे। कढ़ाई को उतारकर हम इस जाली स्टैंड पर रख लेते हैं और हमारा आटा थोड़ा सा ठंडा हो गया है। ये हमने आधा कप गुड़ ग्रेट करके ले लिया है। गुड़ अपनी पसंद के अनुसार थोड़ा सा कम थोड़ा सा ज़्यादा लिया जा सकता है। तो गुड़ को हम आटे में डालते हैं और मिक्स करते हैं। बिल्कुल गुड़ के अच्छी तरीके से मेल्ट होने तक, मिक्स होने तक हम इसमें मिक्स करेंगे। गुड़ और आटा अच्छे तरीके से मिलकर एक हो गए हैं। अब हम इसे जमा देंगे। तो प्लेट में मिश्रण को डालेंगे, दबा देते हैं अच्छे तरीके से, एक जैसा कर देते हैं। अब हम इसके ऊपर बारीक कटे हुए बादाम डालेंगे। तो ये हमने पाँच छह बादाम बारीक काट कर ले लिए थे। चम्मच से दबाकर हम इन्हें फिक्स कर देते हैं।
ट्रेडिशनली Gur Papdi इसी तरीके से बनाते हैं, लेकिन अगर आप चाहें तो इसके अंदर भी ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं। इससे Gur papdi और भी ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगी। तो अभी हम इसमें काटने के निशान डाल देते हैं। पीसेस अपनी पसंद के अनुसार थोड़े से छोटे या थोड़े से बड़े बनाए जा सकते हैं। तो हम काट लेते हैं। थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं, इसके बाद पीसेस अलग कर लेंगे। Gur papdi जमकर सेट हो गई है, पीसेस को अलग कर लेते हैं। Gur papdi बनकर तैयार है। बहुत ही अच्छी Gur papdi बनी है, बहुत ही स्वादिष्ट Gur papdi बनी है और इसे बनाना बहुत आसान है। थोड़ा सा ध्यान रखना है, आटे को धीमी और मीडियम आग पर लगातार चलाते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक भूनना है और गुड़ मिलाते समय पहले गुड़ को अच्छा तोड़ना है, एकदम बारीक या कद्दूकस से ग्रेट कर लें। मिलाते समय इतना ध्यान रखें, डायरेक्ट गैस पर नहीं मिलाएं, आटे को नीचे उतार लें और थोड़ा सा ठंडा होने दें, गुड़ मिलाएं, पूरे अच्छी तरीके से मिला दें और Gur papdi को प्लेट में जमा दें। बहुत अच्छी Gur papdi बनकर तैयार होगी। तो आप इसे बनाइए, खाइए और अपने अनुभव NishaMadhulika डॉट कॉम पर शेयर कीजिए। एक बार फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।